नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Roshan one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का एकदम नया नाश्ता, जिसे बनाने के लिए कुछ वेजिटेबल्स लगेंगे और गेहूं का आटा। बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनेगा ये। तो शुरू करते हैं हमारी हेल्दी रेसिपी। सबसे पहले आलू लेंगे, दो आलू लेना है। आलू के छिलके निकाल लेंगे। आलू के छिलके निकाल लिए हैं। अब हम आलू को ग्रेटर की मदद से छीन लेंगे। कच्चे आलू ही लेने हैं और हमें इस तरह से दोनों आलू को छीन लेना है। आलू छीन लिए हैं। अब हम इसमें गाजर ऐड करेंगे। गाजर भी हमने छीना हुआ लिया है। प्याज ऐड करेंगे, बारीक चॉप की हुई। क्रश किया हुआ लहसुन ऐड करेंगे। हरा धनिया ऐड करेंगे। अब हम टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। अच्छे से मिलाना है वेजिटेबल्स को और नमक से वेजिटेबल में से जो जितना पानी रिलीज़ होना हो वो हो जाएगा। वेजिटेबल को 10 मिनट के लिए एक तरफ छोड़ देंगे और अच्छे से मैरिनेट भी हो जाएगा। हमारे वेजिटेबल्स सेट हो तब तक हम ऊपर का लेयर के लिए आटा गूँथ लेंगे। एक बड़े से बर्तन में एक कप जितना गेहूं का आटा लेना है, उसमें एक चम्मच जितना जीरा ऐड करेंगे। हाथों से हल्का सा क्रश करके ऐड करना है और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे ताकि नाश्ते का ऊपर का लेयर फीका ना लगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक चम्मच जितना तेल ऐड करेंगे मोयन के लिए। अच्छे से मिक्स करना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमें पानी ऐड करना है। थोड़ा पानी ऐड करके आटा गूँथ लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाना है और आटा गूँथते जाना है। आटा हमें स्मूथ भी नहीं रखना है। जैसे पूरी का आटा गूँथते हैं वैसे ही आटा गूँथ के रेडी करना है। आटा हमने गूँथ के रेडी कर लिया है। हम इसमें ऊपर से तेल ऐड करेंगे। तेल हम आधा चम्मच जितना ही ऐड करेंगे। आटे को वापस हमें मसलना है। इस तरह से मसलने से हमारा ऊपर ऊपर का लेयर ऑयल फ्री रहेगा। अच्छे से मसल के रेडी कर लेंगे।
आटा हमने मसल कर रेडी कर लिया है। अब हम कवर कर लेंगे और सेट होने के लिए एक तरफ छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हमारे वेजिटेबल्स अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं, पानी रिलीज़ हो चुका है, तो हमें पानी को निचोड़ना है। इस तरह से हम निचोड़ लेंगे, जितना निचोड़ सके उतना निचोड़ना है और इस तरह से निचोड़ के दूसरी प्लेट में रखते जाएंगे। पानी निचोड़ कर वेजिटेबल को बड़े से बर्तन में ले लिया है। अब हमें वेजिटेबल्स में मसाले ऐड करने वाले हैं। एक चम्मच जितना जीरा ऐड करेंगे, एक चम्मच सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, आधा चम्मच जितना गरम मसाला ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया जीरे का पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। अभी हमें टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। मैरिनेट करते वक्त भी नमक लिया था तो उसके हिसाब से लेना है। अच्छे से मिक्स करना है। टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वापस मसालों से वेजिटेबल को मैरिनेट करने के लिए एक तरफ छोड़ देंगे मिक्स करके। दूसरी तरफ हमारा आटा सेट हो चुका है। हमने यहाँ पर लोई ली है, हम इस तरह से बेल लेंगे। मीडियम कंसिस्टेंसी में बेल के रेडी करना है। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा ठीक भी नहीं रखना है। इस तरह से बेल लेंगे। हमारा आटा ज़्यादा गीला नहीं था, इसलिए हम अच्छे से बेल सकते हैं। यहाँ पर दस करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी है। इस तरह से रोटी की साइज़ का बेल के रेडी कर लेंगे। अब हम रोटी पे इस तरह से स्टफिंग को ऐड करेंगे। इस तरह से हम सेट कर लेंगे। ये जो नाश्ता है वो वेजिटेबल्स और ऊपर का लेयर है वो गेहूं का बन रहा है और उस पे ज़्यादा तेल भी यूज़ नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये हेल्दी नाश्ता डाइट वालों के लिए और कम तेल खाने वालों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। टेस्ट भी बहुत ही अच्छा रहेगा। अब हम एक साइड इस तरह से रोल करते जाएंगे।
रोल करते वक्त एयर ना रहे उसका हमें ध्यान रखना है। इस तरह से घुमाते जाना है और थोड़ा सा प्रेस करते जाएंगे। आप देख सकते हो हमने पूरा रोल बना लिया है। रोल की जो दोनों साइड ओपन है उसको प्रेस करके सील करना है। उंगलियों का पानी वाला करके पानी से भी सील कर लेंगे ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। और साइड से भी इस तरह से प्रेस करके सील कर लेंगे। रोल हमारा सील हो चुका है। इस तरह से सारे रोल बनाकर रेडी करना है। हमने यहाँ पर रोल बनाकर रेडी कर लिया है। एक कप आटे से हमारे फाइव रोल बनकर रेडी हुआ है। अब हमें स्टीम प्लेट लेनी है। स्टीम प्लेट को हमें तेल से गार्निश करना है। अच्छे से गार्निश कर लेंगे। अब हमें प्लेट में रोल को रख देना है। इस तरह से गैप रख के रोल को रख देंगे। रोल को प्लेट में सेट कर लिया है। मीडियम गैस पे 10 से 15 मिनट तक स्टीम होने देंगे। 10 मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हो हमारे रोल अच्छे से फूल गए हैं। आता है तो स्टीम होने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। प्लेट को बाहर निकाल कर ठंडा कर लेंगे। हमारे रोल ठंडे हो चुके हैं तो फ्राई करना है तो हम बीच से कट लगा लेंगे और कट हमें घिस कर करना है ताकि अंदर का स्टफिंग है वो निकल ना जाए। आप देख सकते हो हमारा स्टफिंग कितनी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। इस तरह से सारे रोल कट कर लेंगे और आपको फ्राई करना ना हो तो स्टीम किए हुए भी खा सकते हो। ये बिल्कुल आप momos की तरह ही टेस्ट देगा आपको। अब हम मैदे की पेस्ट बनाकर रेडी करेंगे। बाउल में तीन चम्मच जितना मैदा लिया है उसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और बिना लम्स की पेस्ट बना लेंगे। हमारे रोल की रोल पे कोटिंग हो जाए उतना गाढ़ा रखना है हमें पेस्ट। पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम मैदे की पेस्ट पे रोल को डिप कर लेंगे। थोड़ा सा कोटिंग आ जाएगा और फ्राई करने के लिए रखते जाना है। इस तरह से पैन में जितने आए उतने मैदे की पेस्ट में डिप करके रखते जाएंगे।
रोल को फ्राई करने के लिए रख दिया है। चम्मच से तेल को स्प्रिंकल करते जाएंगे ताकि सेट हो जाए अच्छे से। बबल्स कम होने तक चलाना नहीं है। बबल्स पहले से थोड़े बहुत कम हो चुके हैं, पलट लेंगे। आप देख सकते हो एक तरफ बहुत अच्छा कलर आ गया है, दूसरी तरफ अच्छे से कुक होने देंगे। ऊपर का लेयर गेहूं का है तो वो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और बीच में भी वेजिटेबल्स है वो ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। एक बार पलटने के बाद गैस की फ्लेम स्लो कर देना है ताकि अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए। सुनहरा कलर भी आ गया है और बबल्स भी कम हो गई है। हमारे रोल फ्राई हो चुके हैं, प्लेट में निकाल लेंगे। ये रेडी हो गया बहुत ही अच्छा स्टार्टर। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।